Hello everyone, I am Annapurna and welcome to my channel. आज हम बनाएंगे एक और craft activity, paper bag, carry bag. Okay, तो इसे हम बनाएंगे पेपर के साथ, बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी वे में। आप देख सकते हैं ये एकदम वैसे ही दिख रहा है जैसे हम लोग मार्केट से परचेस कर कर लाते हैं या फिर जो हमें शॉपिंग करते समय मिलता है। तो उसके लिए हमें चाहिए पेपर। तो यहाँ पे मैंने इस तरीके से प्रिंटेड पेपर का यूज़ किया है। आप, आप कोई भी पेपर यूज़ कर सकते हैं, चाहे आप क्राफ्ट पेपर यूज़ कर सकते हो या हैंडमेड शीट का यूज़ कर सकते हो, नहीं तो आप इस तरीके से न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे मैं एक पेपर ले रही हूँ, ये वाला पेपर। तो आज हम इस पेपर से पेपर बैग बनाएंगे। उसके अलावा हमें चाहिए रस्सी, रोप। तो या तो आप इस तरीके का रस्सी यूज़ कर सकते हैं या फिर ये, ये मार्केट में इजीली अवेलेबल होता है, ये स्पेशली बैग बनाने के लिए ही होता है। आप ये भी परचेस कर सकते हैं। उसके अलावा आप जूट का भी रस्सी यूज़ कर सकते हैं या फिर जो भी आपके पास अवेलेबल है वो इस तरीके का जो घर में पड़ा रहता है वो रस्सी भी आप यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा ग्लू और एक स्केल। तो सबसे पहले हम लेते हैं पेपर। जिस भी पेपर से पेपर बैग बनाना है वो पेपर पहले हम लेते हैं। तो अभी मैंने पेपर को ओपन किया है। You paper open करने के बाद अब नीचे से हमें एक फ़ोल्ड करना है। तो उसके लिए यहाँ पे मैं पाँच सेंटीमीटर पहले मैं मेजर कर रही हूँ स्केल से, ताकि जो हमारी लाइन है वो स्ट्रेट बनी रहे। इसलिए मैं पाँच सेंटीमीटर ले रही हूँ। पाँच सेंटीमीटर लेने के बाद अब हम एक सीधी लाइन खींचते हैं। इस तरीके से लाइन खींचने से जो हम पेपर फोल्ड करेंगे वो एक जैसा रहेगा और फिनिशिंग अच्छा रहेगा पेपर बैग में। तो अभी मैंने यहाँ पे एक लाइन बना लिया है। लाइन बनाने के बाद इसे हम फोल्ड करेंगे। तो इसके पहले मैंने एक और वीडियो शेयर किया है न्यूज़पेपर से पेपर बैग बनाने का। तो आप फर्स्ट टाइम न्यूज़पेपर से पेपर बैग बनाओगे, देन उसके बाद ये वाला पेपर यूज़ करोगे, क्योंकि फर्स्ट टाइम हम जो घर में अवेलेबल है उसी चीज़ से बनाएंगे, उसके बाद ही हम लोग ये सारा चीज़ परचेस करके बनाएंगे। तो अभी मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड करने के बाद अच्छे से प्रेस कर रही हूँ। तो हमें इसको अच्छे से प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद अब हम पेपर को फोल्ड करते हैं बराबर इस तरीके से। एकदम मैंने हाफ में फोल्ड कर लिया है। ऐसे फोल्ड करने के बाद अब हम पेपर को ओपन करेंगे। पेपर को ओपन करने के बाद ये जो राइट साइड है इसको ओपन फोल्ड करके जो सेंटर वाला पॉइंट है पेपर का वहाँ पे हम रखते हैं इस तरीके से।
रख कर इसके ऊपर दूसरा वाला पार्ट रखेंगे। तो हमने दोनों तरफ से पेपर निकाल कर सेंटर में रखा है। यूँ ये सेंटर पॉइंट है, पहले हमने ये वाला पेपर रखा है, उसके बाद ये वाला पेपर रखा है। ओके, इस तरीके से रखना है। रखने के बाद अब हम क्या करेंगे, ग्लू से पेपर को पेस्ट करेंगे। ये पेपर फोल्ड जो है वो अंदर साइड रहेगा जहाँ पे हम लोग रोप लगाएंगे। तो अब यहाँ पे मैं ग्लू लगा रही हूँ। ग्लू लगाकर इसे हमें पेस्ट करना है। तो ग्लू लगाकर पेस्ट करने के बाद हम थोड़ी देर रुकेंगे ताकि पेपर अच्छे से सेट हो जाए। उसके बाद हम आगे का स्टेप करेंगे। तो अभी यहाँ पे मैं पहले इसको इस तरीके से पेपर के ऊपर रखकर इसे पेस्ट कर रही हूँ। सारा काम एकदम स्लोली करना है और सावधानी से करना है। तो अभी मैंने पेपर को रख दिया है। पेपर को रखकर इसको पेस्ट कर रही हूँ। अगर आपका पेपर बहुत ज़्यादा थिन है तो आप इसके अंदर एक और पेपर या फिर न्यूज़पेपर लगाकर पेस्ट करोगे, उसको थोड़ा मोटा करोगे, उसके बाद ही पेपर बैग बनाओगे। तो अब पेपर को फोल्ड करने के बाद अब हम नीचे से इसको फोल्ड करेंगे। तो उसके लिए फिर से मैं पाँच सेंटीमीटर ले रही हूँ। पाँच सेंटीमीटर लेकर हम इस तरीके से लाइन खींचेंगे। लाइन खींचने से, जैसे कि मैंने पहले बताया है, बैग में एक फिनिशिंग रहेगा। आप सिंपल बिना मेजर किए भी आप फोल्ड कर सकते हो इस तरीके से, बट अगर आप एक बार स्केल से पाँच सेंटीमीटर लेकर फोल्ड करोगे तो आपका जो बैग है वो एक जैसा रहेगा, इक्वल रहेगा। तो अब इसको मैंने इस तरीके से फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद इसे हमें अच्छे से प्रेस करना है। प्रेस करने के लिए आप स्केल का भी यूज़ कर सकते हो या उंगली से भी आप इस तरीके से इसे प्रेस कर सकते हो। तो अब ये अच्छे से प्रेस हो गया। प्रेस होने के बाद ये वाला जो स्टेप है ये इम्पोर्टेंट है, इसे ध्यान से देखना। तो अब पेपर को फोल्ड करने के बाद अभी ओपन करके हमें इस तरीके से इसे फिर से मतलब एक ट्रायंगल का शेप देना है, इस तरीके से ओपन करना है। पहले हमने नीचे से फोल्ड किया था, उसके बाद अब उसी नीचे का जो साइड वाला पार्ट है उसको हम फोल्ड कर रहे हैं। दोनों तरफ से इस तरीके से फोल्ड करना है। ये हमारा बैक का नीचे का बेस है। और उसके बाद नीचे से एक पार्ट उठाकर इसे हम लोग यहाँ पे सेंटर में रखेंगे। तो यहाँ से अभी मैं पेपर को उठा रही हूँ, उठाकर यहाँ रखना है एकदम बीच में। और यहाँ पे अभी पहले ग्लू से नहीं करना, पहले हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद फिर ग्लू लगाना है। तो अभी मैंने पेपर को फोल्ड कर लिया, इसके ऊपर दूसरा वाला पेपर उठा के इस तरीके से रखेंगे। तो ये जो है ये बैग का नीचे का बेस है, इसको हम जितने अच्छे से प्रेस करेंगे हमारा बैग का जो शेप है वो उतना ही अच्छे से आएगा।
ओके, तो अब यहाँ पे मैं ग्लू लगा रही हूँ। ध्यान रहे पेपर के ऊपर ही लगना है, पेपर के नीचे नहीं तो अदरवाइज़ नहीं तो पेपर पूरा चिपक जाएगा। तो अब मैंने ऊपर और साइड में थोड़ा-थोड़ा ग्लू लगा दिया है। ग्लू लगाने के बाद इसे हम पेस्ट करेंगे। पर आप पहले न्यूज़पेपर से पेपर बैग बनाओगे, उसके बाद ही आप ये वाले पेपर से पेपर बैग बनाओगे। तो अब इस तरीके से मैंने इसे पेस्ट कर लिया है। पेस्ट करने के बाद इसे हम अच्छे से थोड़ा सा दबा कर रखेंगे ताकि पेपर अच्छे से चिपक जाए। और ध्यान रहे पेपर के नीचे नहीं ग्लू लगना है, नहीं तो वो नीचे भी चिपक जाएगा। तो अब एक दो सेकंड रुकने के बाद हम फिर पेपर को फोल्ड करेंगे, सॉरी टर्न करेंगे। टर्न करने के बाद फिर से यहाँ पे मैं स्केल से अराउंड तीन सेंटीमीटर जितना मैं ली हूँ। ये आप डायरेक्टली बिना स्केल के ऐसे भी इसे फोल्ड कर सकते हैं। अगर आपने पहले न्यूज़पेपर से पेपर बना बैग बना लिया होगा तो ये बनाते समय आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। तो अब दोनों साइड से मैं इस तरीके से फोल्ड कर रही हूँ। ये हमारे बैग का साइड वाला पार्ट है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें इसको फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद इसको अच्छे से प्रेस करना है यूँ, ताकि इस तरीके से अगर हम अच्छे से प्रेस करेंगे तो जो बैग है उसका शेप बहुत अच्छे से रहेगा और लुक वाइज भी बहुत अच्छा दिखेगा। तो अब मैं इसको उंगली से एकदम अच्छे से प्रेस कर रही हूँ और अच्छे से प्रेस करना है बट स्लोली, सावधानी से। तो अब ये प्रेस हो गया है। प्रेस होने के बाद अब मैं इसको ओपन कर रही हूँ। अब आप देख सकते हैं बैग में एक एकदम अच्छे से शेप आ गया है। बट हमें क्या करना है, बैग को इस तरीके से ओपन करने के बाद नीचे से उठाना है, नीचे से भी ओपन करना है और साइड से भी हमें you press करना है और साइड से जो कट है उसको अच्छे से दबाना है। ऐसा करने से बैग का शेप बहुत अच्छा लगेगा और ऐसा लगेगा जैसे कि हम लोग ने इसे मार्केट से ही परचेस किया हो। तो अब दोनों पेपर को, दोनों जो साइड से उसको एक के ऊपर एक रखकर इस तरीके से एक बार और हम लोग इसे प्रेस कर लेते हैं। इसी तरीके से हम लोग दोनों साइड करेंगे तो बैग का जो लुक है वो बहुत अच्छे से आएगा। अब ये हो गया है। इसी तरीके से हम लोग इस साइड में भी करेंगे। ये बैग बनाना बहुत ज़्यादा आसान है। इसके लिए आप जो भी पेपर घर में अवेलेबल है आपके पास वो पेपर आप यूज़ कर सकते हैं। अगर कुछ नहीं भी है तो आप ये न्यूज़पेपर से भी बना सकते हो। तो अब ये अच्छे से फोल्ड हो गया है, मैंने इसे ओपन भी कर लिया है। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं अंदर से ये एकदम अच्छा दिख रहा है, सेट हो गया। अब हम इसमें लगाएंगे रोप। तो यहाँ पे मैं ये वाला रस्सी यूज़ कर रही हूँ, आप जो भी है उसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसको कट कर ले रही हूँ। आपको इसका हैंडल जितना रखना है उसके अकॉर्डिंग आप इसको कट कर लेना। तो अभी मैंने इसे कट कर लिया है। कट करने के बाद अब यहाँ पे मैं एक पेन लेकर यहाँ पे होल कर रही हूँ। आप देख सकते हैं ये जो पेपर है डबल फोल्ड उसी के ऊपर हमें करना है।
तो अब यहाँ पे मैं इसको होल्ड कर रही हूँ। तो हमने ऊपर पेपर इसलिए होल्ड फोल्ड किया था ताकि हम लोग यहाँ पे रोप लगाने से वो थोड़ा सा मजबूत हो जाए, दोनों साइड पेपर लगकर। तो अभी मैंने एक साइड रोप डाल दिया है, दूसरी साइड भी मैं अब रोप डाल रही हूँ, रस्सी डाल रही हूँ। रस्सी डालने के बाद इसको सावधानी से डालना है। एकदम अगर हम लोग डाल देंगे जल्दी तो पेपर फट सकता है, तो सावधानी से रस्सी डालना है। अभी मैंने रस्सी डाल दिया है। रस्सी डालने के बाद इसमें एक गठान लगा देते हैं ताकि रस्सी बाहर ना निकल सके। तो अब यहाँ पे मैंने गठान लगा लिया है। सेम इसी तरीके से अब मैं दूसरी साइड भी गठान लगा देती हूँ। अब ये बन गया है। ये एक तरफ का हैंडल हमारा बन के रेडी है। सेम इसी तरीके से हम लोग दूसरी साइड भी हैंडल लगाते हैं। तो अब दूसरी साइड भी हैंडल लग गया है, आप देख सकते हैं बैग बन के रेडी है। ओपन करने से अंदर से भी एकदम फिनिशिंग अच्छा है। ये लुक वाइज भी बहुत अच्छा दिख रहा है। ऐसा लग रहा है ये बैग हमने मार्केट से परचेस किया है। तो अब आप भी ये पेपर बैग ज़रूर बनाओ और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, share और subscribe भी करो। साथ ही वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ share भी करो। Thank you.